हर बार हम सरकार बनाने के बाद रिपीट नहीं कर पाते हैं इस बार दुबारा वो ही हुआ इस बात का खेद हम सबको है और इस पर चिंतन भी करना पड़ेगा और आत्म जिंतन भी करना पड़ेगा हर स्तर पर उन्हाने जो स्टेट्मेंट दिया है वो बड़ा आश्चर जनक है और क्योंकि वो मुख्वंती जी के OSD का है इसलिए चिंता का विशे भी है और इस पर मुझे पूरी उम्मीद है कि पार्टी कहीना कहीं इस पर ध्धान देगी कि जो परणाम आए वो उसमें हमारी सरकार नहीं बन पाई और जिस परंपरा को तोड़ने के लिए हम लोगों ने महाँ मेनत करी और हर पोशिश करने के बावजूद भी हम काम्याब नहीं हो सके निश्चित रूप से ये चिंता का विशे है क्योंकि पूरी ताकत हम लोगों ने लगाई सारी मेनत करी और हर बार हम सरकार बनाने के बाद रिपीट नहीं कर पाते हैं इस बार दुबारा वो ही हुआ इस बात का खेद हम सबको है और इस पर चिंतन भी करना पड़ेगा और आत्म जिंतन भी करना पड़ेगा हर स्तर पर कि कहां कमिया रही क्या वो कारण थे जिन वज़ाओं से हम सरकार दुबारा नहीं बना पाए बहराल कारेकरतों ने पूरी महनत करी उमीद वारन अच्छा चुनाव लड़ा कारणों का विश्टेशन भी होगा कल सभी कॉंगरीसी बिधायकों की एक मीटिंग भी है उसमें आगे क्या रन्नीती पार्टी की होगी परदेश में जिलों में देश में भी उसकर भी चर्चा होगी लेकिन मैं तता जरूर मानता हूँ कि हम सब लोग चाहते थे कि महत्यपदेश में चत्तिसगड राइस्थान में जो तीनों भिंदी भाशी राज्ये हैं जो में बनिश्पद मुझे लगता है कि मैंने आकरे देखे थे तो हमको वोट प्रदिशत भाजपा से ज्यादा मिला है अन्य-अन्य कारणों से हम लोग सरकार नहीं बना पाए और सरकार रिपीट करना हम सब का उद्देश ही था लेकिन इसके बारे में बहुत honestly आत्मिश्टेशन करना चाहिए और करना पड़ेगा और बहुत इमानदारी से इसका विश्टेशन हम करेंगे कि कहां कम्या रह गई थी क्योंकि आने वाले समय में लोग सबा के चुनावा में पांच महीने के बाद वो बड़ी चुनावती देश्टी हमने हैं और इसमें पूरे पचार में खरगे साहब हो प्रियंका जी हो राहूल जी हो हर प्रदेश में वो गए पूरी ताकते साथ काम भी किया फिर भी हम सरकार नहीं बना पाए लेकिन एक मजबूत और सचक दिपक्ष बनकर हम लोग का करेंगे और आने वाली जो नहीं सरकार है उन्होंने जो वादे कि हैं उनको पूरा करने के उनको मजबूर करेंगे और जन्ता के वाजबन्य का काम हम लोग करेंगे जोश बढ़ने का मूल मंत्र क्या रहने वाला है? जनता के भी जाना पड़ेगा और वो जनता की कसोटी पर खरा उतरने के लिए हम लोगों को क्या रनीती बनानी है? क्या संदेश देना है? कौन संदेश वो देगा? कैसे जनता तक पहुंचाना है? कारेकरताओं में किस परकार हम उठजा का संचार दुबारा करेंगे? समय बह जल्द हम लोगों को इस पर चर्चा करनी होगी और मुझे जो भी कुछ कहना है बताना है पार्टी प्लाटफॉर्म पर उस बात को में रखूँगा चाहिए बड़ा आरोप लगाया है कि गेलो साब नहीं चाहते है सरकार बने उन्हों कमिया रहा है मैंने भी उस्टेटमें देखा जो मुकूंती जी के विशेश सलाकार के नामिन का लोकेशनों ऑनारे जो स्टेटमेट दिया है वह बड़ा आश्चर जनक है और क्योंकि मुकूंधी जी जी का है इस लिए चिंथा का विशेज भी है और इस पर मुझे पूरी उम्मीद है कि पार्टी कही ने करीश् कि यह इसा बोला इनों ने अपने आप में मैं समझता हूं इस बड़ा चिंता का विशे है क्या संगेटन के अंदर और टीक्टों में नए चहरों को लाए जाता था तो उसका फायदा कर दिश्टेशन की हैं आप निए बात करेंगी मैंने जो कहा था वो मेरे पाटी अन्तिम होता है हम लोगों को वेपक्ष मैटनी की जिम्मेदारी दी है हमने पहले भी इसको भुखू भी निभाया है बविश में निभाएंगे